Hello friends, welcome to my YouTube channel TRENDONOMICS BY HARSH DIXIT. So आज तो क्या गजब हो गया, चार सौ, साढ़े चार सौ पॉइंट का फॉल आ गया nifty में, न्यू एटीएच करके। क्या लग रहा है, क्या सेल इन में होगा, sell in May and go away, क्या मार्केट क्रैश करेगा या मार्केट में बस छोटा करेक्शन है और मार्केट ऊपर जाने वाला है, क्या होने वाला है, मई में क्या होने वाला है, आगे क्या होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस है आपके माइंड में। So I am going to clear all your doubts. मैं nifty bank nifty का और बहुत सारे सेक्टर्स स्टॉक्स पे व्यू देने वाला हूँ। So this is going to be very interesting video, watch till end. If you are new, if you still haven't subscribe, channel को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो अपने सोशल मीडिया ग्रुप्स पे and make this channel viral. Follow me on Twitter for live market updates. Live market में मैं बहुत सारे अपडेट्स देता हूँ, चार्ट्स दे डालता हूँ। ये मेरा हैंडल है at the rate trendonomics H D. वहाँ पे मैं डेफिनेटली आप मुझे फॉलो करो, क्योंकि वीडियो में आपको मैं एनालिसिस देता हूँ ऑफ मार्केट और लाइव मार्केट में क्या लेवल है इंपॉर्टेंट, वो तो सब मैं ट्विटर पे डालता हूँ, right. So follow there. WhatsApp group में भी आप ज्वाइन कर सकते हो, हमारे हाईलाइट सेक्शन में मिलेगा आपको, मेरा सेकंड ट्वीट है जिसमें आपको व्हाट्सएप ग्रुप मिलेगा, और जो फर्स्ट ट्वीट है मेरा हाईलाइट में उसमें आपको कंप्लीट ई बुक मिलेगा elliott wave का। ये लिंक पे रजिस्टर करोगे तो पूरा बुक आप elliott wave पढ़ सकते हो। आज के वीडियो में elliott wave के थोड़े करेक्टिव पैटर्न्स भी मैं डिस्कस करूंगा और स्टॉक्स में डिस्कस करने ही वाला हूँ, राइट। सो एंड तक देख लो वीडियो। तो अभी मार्केट में क्या चल रहा है भाई, मार्केट में क्या चल क्या रहा है भाई, हो क्या रहा है मार्केट में, nifty में, bank nifty में क्या लग रहा है। तो वेव काउंट वाइज हमारा वेव काउंट ना चेंज हुआ है ना वेव काउंट चेंज होगा। ब्रॉड स्ट्रक्चर वही है मार्च 2020 से, जब जहां से हम ले रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं अब इतने सारे वीडियोस में मार्च 2020, सॉरी 23 not 20, वहां के लो से मार्केट ने वेव 1, 2 और अभी थर्ड वेव यहाँ पे एंड हुआ है इलेवेंथ मार्च को अराउंड 22,526 के आसपास, और वहां से फोर्थ वेव करेक्शन में मार्केट है। अभी हम एक ही बात डिस्कस कर रहे हैं पिछले कई, अ, सारे वीडियोस में कि यहाँ पे फोर्थ वेव कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है उसका कोई क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि मार्केट ने कोई सिग्नल दिया नहीं है कि फोर्थ वेव कंप्लीट हुआ है, या फिर कोई ऐसा सिग्नल भी नहीं दे रहा था आज तक, आज के दिन तक कोई ऐसा सिग्नल मार्केट नहीं दे रहा था कि नहीं ये जो राइज है ये करेक्टिव ही है और मार्केट वापस नीचे ही आएगा। तो मीन्स ना तो इम्पल्स का मार्केट ने, अ, क्राइटेरिया फुलफिल किया, ना तो करेक्टिव का क्राइटेरिया ढंग से फुलफिल किया। ऑलमोस्ट देखो न्यू हाई पे गया मार्केट, यहाँ से 21,700 से 1000 पॉइंट की रैली आ गई भैया, थाउजेंड पॉइंट्स रैली आ गई। तो अभी देखो, आज के बाद तो मैं अभी क्लियर बोल रहा हूँ कि ये करेक्टिव वेव ही है। अभी तो क्लियर हो गया कि ये करेक्टिव वेव ही है, राइट। बट कल तक ये नहीं क्लियर हो रहा था, नहीं हो रहा था क्योंकि क्राइटेरिया फुलफिल ही नहीं करा। अगर हम बोले कि ये करेक्टिव वेव है तो इसमें इम्पल्सिव स्ट्रक्चर भी थोड़ा बहुत है, नेचर इम्पल्सिव भी है, ये राइज का नेचर थोड़ा इम्पल्सिव भी है क्योंकि इसमें फाइव वेव्स बन रहे, फाइव थ्री पैटर्न बन रहा है। इंटरनल स्ट्रक्चर आप अगर देखोगे तो five wave up three wave down का पैटर्न बन रहा है। यहाँ पे ये देखो, ये five up three down, five up three down, five up three down, right. तो फाइव थ्री पैटर्न तो बन रहा है यहाँ पे। और देखो यहाँ पे क्लियर देखो one two three four five, फिर थ्री डाउन, फिर वापस five up three down, five up three down, ये पैटर्न बन रहा है। तो ना तो ये इम्पल्स क्लियरली इम्पल्सिव का स्ट्रक्चर दे रहा है। क्यों क्लियरली इम्पल्सिव का नहीं दे रहा? क्योंकि ओवरलैपिंग हो रही है, राइट। ऊपर जाने के बाद वापस ओवरलैप हो रहा है, यहाँ पे वापस ओवरलैप हो रहा है, तो क्लियर इम्पल्स नहीं है और क्लियर करेक्टिव भी नहीं है। क्योंकि क्यों? क्योंकि हायर टॉप हायर बॉटम भी बना रहा था, फाइव अप थ्री डाउन भी बना रहा था और कोई भी स्विंग लो आज तक ब्रेक नहीं किया था, आज तक ब्रेक नहीं किया था। आज ब्रेक हुआ तो आज क्लियर हो गया कि ये भले न्यू हाई पे आई है रैली, फिर भी ये करेक्टिव रैली ही है, ये इम्पल्स नहीं है, ये आज क्लियर हुआ है, राइट। उससे पहले देखो स्टार्टिंग में तो मैं ये, यही मान के चला था कि ये करेक्टिव रैली ही है, एक और लेग पेंडिंग है नीचे का, ये हमारा स्टार्टिंग में एनालिसिस था। लेकिन मार्केट ने करेक्टिव राइज के बाद फॉल दिया ही नहीं, इम्पल्सिव इम्पल्सिव फॉल दिया ही नहीं, तो इसलिए थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था कि ये एक्चुअल में यहाँ पे फोर्थ वेव कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ, या अभी भी एक लेग पेंडिंग है, ये हमें क्लैरिटी मिल नहीं रही थी। इसलिए हम लोग इंट्राडे पे ही ट्रेड करते थे, कोई पोजिशनल ट्रेड नहीं। हाँ, कल लेके गए थे लॉन्ग्स, यस पोजिशनल, लेकिन ज्यादा से ज्यादा B T S T S T B T ऐसे ही ट्रेड कर रहे हैं हम पिछले कई दिनों से, क्योंकि पोजिशनल ट्रेड का मार्केट ही नहीं है। एक दिन अप होता है, एक दिन डाउन होता है, up down up down, right. और ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन है। ये कौन सा करेक्शन है? ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन है और ये ट्रेड करना सबसे डिफिकल्ट चीज है। दुनिया की सबसे डिफिकल्ट चीज होती है कॉम्प्लेक्स करेक्शन तो ट्रेड करना। तो क्या होता है कॉम्प्लेक्स करेक्शन, वो आज के वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये बुक आप पढ़ लो, इसमें सारे पैटर्न्स है, elliott wave के सारे पैटर्न्स है। ये लिंक पे रजिस्टर कर सकते हो, हमारे वेबसाइट पे भी है वो लिंक, यहाँ पे फ्री ई बुक का एक फ्री कोर्स भी मैंने डिजाइन किया है, वो आप डेफिनेटली ज्वाइन कर लो। यस, और elliott wave के elliott wave इंटरनेशनल के वेबसाइट पे आप जब जाओगे रजिस्ट्रेशन करके, जो लिंक मैंने दिया है यहाँ पे आपको वो बुक मिल जाएगा, राइट। या फिर आप यहाँ से वो बुक पढ़ सकते हो।
सॉरी ये वाली, ये देखो यहाँ पे ये बुक आपको मिलेगी elliott wave इंटरनेशनल पे, कंप्लीट बुक आपको पढ़ने मिलेगी। यस, तो आप ये पूरा बुक पढ़ सकते हो elliott wave इंटरनेशनल के वेबसाइट पे। अभी ये है कॉम्प्लेक्स करेक्शन, तो ये क्या होता है ये आज के वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। कॉम्प्लेक्स करेक्शन क्या होता है और फिर उसको आइडेंटिफाई कैसे करना है वो थोड़ा बहुत आज के वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन देखो एक चीज मैं बताऊंगा कि ट्रेड कैसे करना है, कौन सा वेव ट्रेड करना है, कॉम्प्लेक्स करेक्शन में ट्रेड कैसे करना है, ये सब चीज आपको बुक नहीं सिखाएगा। आपको बुक में सिर्फ पैटर्न सिखाए जाएंगे कि elliott wave के इंपल्स पैटर्न क्या होती है, करेक्टिव पैटर्न क्या होती है, फिबोनाची रेशियोज क्या होते हैं, वो सारी चीजें बुक में आपको मिलेंगी। लेकिन उसको ट्रेड कैसे करना है, कहाँ एंट्री करनी है, कहाँ स्टॉप लॉस डालना है, कहाँ उसको राइड कैसे करना है वेव को, इनवैलिडेशन पॉइंट कहाँ होता है, कैसे होता है, उसको कैसे आइडेंटिफाई करना है, अगर इनवैलिड हो जाता है व्यू तो अल्टरनेट व्यू कैसे ट्रेड करना है, राइट। अगर मार्केट बोलता है तुम्हारा व्यू रॉन्ग है तो भाई दूसरे साइड पे कैसे ट्रेड करना है वो भी इंपॉर्टेंट है भाई। रॉन्ग जाने के बाद व्यू चेंज करके अपोजिट साइड पे अल्टरनेटिव व्यू को ट्रेड करना, that is also very important skill. तो वो सब बुक नहीं सिखाएगा, उसके लिए आपको कोई ट्रेडर से आपको ट्रेडिंग सिस्टम सीखनी पड़ेगी जो elliott wave ट्रेडर है। तो मैंने ऑलरेडी सिस्टम डिजाइन किया है elliott wave का, कैसे मैं ट्रेड करता हूँ elliott wave analysis करके। वन टू डबल नाइन में वो कोर्स में दे रहा हूँ। These are recorded courses, तो मैंने बहुत सस्ता रखा है प्राइस, राइट। सो बट पूरा मैंने यहाँ पे एफर्ट डाला है, एफर्ट तो पूरा डाला है, बट रिकॉर्डेड कोर्स है इसलिए मैंने प्राइस उसका सस्ता रखा है। Everything about Elliott wave, how to trade, stop loss, risk management, everything यहाँ पे इंग्लिश में है ये सिंपल कोर्स। प्राइस एक्शन सीखना है तो एवरीथिंग अबाउट प्राइस एक्शन, सारे प्राइस एक्शन पैटर्न्स यहाँ पे आप सीख सकते हो। सेवन एट सिक्स में रिकॉर्डेड कोर्सेज, दोनों अगर आपको कोर्स चाहिए, मैं तो दोनों यूज करता हूँ, तो दोनों अगर आपको कोर्स चाहिए तो यहाँ पे आप सीख सकते हो। वन सिक्स डबल नाइन में elliott wave और प्राइस एक्शन का कोर्स, राइट, ये रिकॉर्डेड इंग्लिश में है, यस, और कोई लिमिट नहीं है, आप कितने भी बार देख सकते हो। It's like a playing a CD, right. DVD खरीद लो, सीडी खरीद लो और मूवी देख लो, वैसा है। और यहाँ पे मेंटरशिप बैच, अभी ये बैच तो मेरा ऑलरेडी चालू है, बट नेक्स्ट बैच आप मई एंड में ज्वाइन कर सकते हो। ट्वेंटियथ मई के बाद वो स्टार्ट होगा, मैं अनाउंस करूंगा वो बैच, अभी उसका टाइमिंग नहीं हुआ है और डेट भी नहीं डिसाइड हुआ, बट जब डिसाइड होगा वो मैं बैच आपको अनाउंस करूंगा। वो बैच आप ज्वाइन कर सकते हो मेंटरशिप का, जिसमें मैं लाइव सिखाता हूँ आपको, पूरा मेरा टाइम देके मैं सिखाता हूँ, क्वेश्चन एंड आंसर पूरे आपके डाउट सॉल्व करूंगा और सारी चीजें मैं सिखाऊंगा, राइट। सो वो आप ज्वाइन कर सकते हो बाद में, I will let you know. तो अभी देखते हैं nifty में क्या है। तो देखो कल तक ये क्लैरिटी नहीं थी कि फोर्थ वेव यहाँ पे कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है, राइट। देखो हमारा दो मंथ से एक ही व्यू है कि थर्ड वेव कंप्लीट हो रहा है और फोर्थ वेव का करेक्शन आने वाला है, और वो व्यू से हम दस से मस नहीं हुए। दो बार मार्केट न्यू हाई पे गया, यहाँ पे मार्केट न्यू हाई पे गया, यहाँ पे मार्केट न्यू हाई पे गया, लेकिन हमारा व्यू बिल्कुल मैंने चेंज नहीं किया था। लास्ट दो मंथ में मैंने एक बार भी मेरा व्यू चेंज नहीं किया कि मार्केट में फोर्थ वेव का करेक्शन आने वाला है, आएगा करेक्शन। इलेवेंथ मार्च को जब ये टॉप बना था तब मैंने डंके की चोट पे छाती ठोक के बोला था भाई यहाँ से मार्केट नीचे ही जाएगा, यहाँ से दूसरा कोई साइड है ही नहीं, आप ऊपर लेके जाके दिखाओ भाई किसमें दम है जो मार्केट को नीचे जाने से रोकेगा। ये मैंने कहा है, मैंने मेरे वीडियो में कहा है, यूट्यूब के मैंने ट्विटर पे कहा है कि भाई भाई आप रोक के दिखाओ मार्केट नीचे जाएगा। यहाँ पे भी सेम चीज मैंने कही कि भाई आप रोक के दिखाओ भाई मार्केट नीचे ही जाएगा, कौन रोकेगा आप नीचे जाने से? क्योंकि यहाँ पे क्लैरिटी थी मुझे, यहाँ पे क्लैरिटी थी कि ये देखो यहाँ पे एंडिंग डायगोनल था, ओके, यहाँ पे ये एंडिंग डायगोनल था, ये दिन पे एंडिंग डायगोनल कंप्लीट हो रहा था, तो तभी मुझे क्लैरिटी थी कि ये भाई मार्केट नीचे ही जाना है, तोड़ना ही है इसको, इसलिए मैंने एकदम कॉन्फिडेंटली वहां पे ट्रेड शॉर्ट लिया और पोजिशनल शॉर्ट लेके गया था वहां पे मैं, राइट। यहाँ पे भी सेम चीज की मैंने पोजिशनली शॉर्ट किया क्योंकि यहाँ पे भी मुझे क्लैरिटी की थी कि ये करेक्टिव राइज ही है और मार्केट को नीचे ही जाना है। ओके, तो करेक्टिव राइज के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं? तो करेक्टिव राइज में एक तो इंटर मार्केट डाइवर्जेंस आता है। इंटर मार्केट डाइवर्जेंस क्या होता है? इंटर मार्केट डाइवर्जेंस यानी Nifty न्यू हाई बनाएगा लेकिन आपका ब्रॉडर मार्केट में न्यू हाई नहीं बनेगा, मिड कैप स्मॉल कैप में, bank nifty में न्यू हाई नहीं बनेगा। ये होता है इंटर मार्केट डाइवर्जेंस। तो यहाँ पे वो इंटर मार्केट डाइवर्जेंस था, Nifty bank nifty में था, ब्रॉडर मार्केट में भी शायद था यहाँ पे डाइवर्जेंस, तो वहां पे मैंने छाटी और एंडिंग डायगोनल भी था, तो वहां पे मैंने छाटी ठोक के बोला कि भाई नीचे ही जाना है, कौन रोकेगा भाई, दिखाओ रोक के, राइट। फिर यहाँ पे भी वही चीज थी, इंटर मार्केट डाइवर्जेंस था, करेक्टिव लेग था और स्ट्रक्चर पूरा बेरिश दिखा रहा था, तो वहां पे मैंने वापस सेम मैंने एकदम डंके की चोट पे बोला कि भाई आप रोक के दिखाओ मार्केट को नीचे जाने से, भाई नीचे ही जाएगा। हाँ, लेकिन अभी ये राइज में मैं ना तो बुलिश पे बहुत डंके की चोट पे बोल रहा हूँ कि भाई यहाँ ऊपर जाएगा कि फिफ्थ वेव स्टार्ट हो रहा है, या फिर ना मैं बेरिश पे भी एकदम कॉन्फिडेंटली यहाँ पे नहीं बोल रहा था, क्योंकि इसमें ये है, अभी ये जो राइज आ गया ना, ये डबल करेक्टिव है। डबल करेक्टिव क्या होता है अभी? ओके, ये ओवरऑल पैटर्न जो चल रहा है वो कॉम्प्लेक्स करेक्शन है, डब्ल्यू एक्स वाई। अभी वो ये डब्ल्यू एक्स वाई के बाद नया इंपल्स आएगा तो नई वेव चालू हो गई, लेकिन ये इंपल्सिव क्लियर नहीं दिखा रहा था, राइट। बट ये क्लियर करेक्टिव भी नहीं दिखा रहा है, ये डबल करेक्शन है, A B C X A B C क्या है ये?
तो ये डबल करेक्शन है। क्या हो गया, व्हाट इज डबल करेक्शन? ये देखो A B C, A B C हो गया, ये हो गया डब्ल्यू, फिर ये एक्स हो गया, नीचे आ गया फॉल, राइट। फिर वापस ए बी सी आ गया, वापस ए बी सी आ गया, ए बी और सी, राइट, सॉरी यहाँ पे बी है, बी यहाँ पे, राइट। तो ये क्या हो गया, A B C X A B C. Yellow में मार्क कर देता हूं तो आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली पैटर्न क्या बन रहा है। तो ये A B C X A B C का डबल करेक्शन का पैटर्न है और आज अभी वो क्लियर हो गया कि अभी ये A B C X A B C का करेक्टिव पैटर्न कंप्लीट हो गया। ये ना इंपल्स है, राइट, ये इंपल्स नहीं है क्योंकि इसमें ओवरलैप्स भी है और ये अभी ट्रेंड चैनल भी ब्रेक किया है, ट्रेंड चैनल भी ब्रेक किया। तो यहाँ पे देखो, आज यहाँ पे मुझे क्लियर हो गया कि भाई ये तो करेक्टिव राइज ही है और अब मार्केट नीचे जाना है। एक लास्ट लेग पेंडिंग है, जेड लेग पेंडिंग है, वो लेग कंप्लीट होने के बाद फिफ्थ वेव स्टार्ट होने वाली है, राइट। तो हाँ, कल तो मैं लॉन्ग लेके गया था, कल तो मैं लॉन्ग लेके गया तो उसका क्या हुआ, तो मैंने तो सुबह काट दिए लॉन्ग भाई, मैंने तो सुबह लॉन्ग्स काट दिए। क्यों काट दिए? अभी तो सिंपल बात है, देखो अगर मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ कि मार्केट नई इंपल्स में ऊपर जाएगा, नई इंपल्स में अगर मार्केट ऊपर जाएगा, ये मेरा व्यू है, वो जो, जो कि वो गलत था, ओके, मेरा व्यू तो गलत था, बट मैं तो कॉल्स कैरी करके गया था और मार्केट गैप अप खुला था, तो लॉस होने का तो कोई है नहीं अगर मैं स्टॉप लॉस नहीं काटता तो। लेकिन मैंने तो स्टॉप लॉस काट दिया, मैंने ये कैंडल में मेरा स्टॉप लॉस कट गया। क्यों कट गया? क्योंकि भाई ये ट्रेंड चैनल ब्रेक करके मार्केट ऊपर आया है, वापस वो ट्रेंड चैनल ब्रेक हो रहा है, फिर ये जो, अ, कंसोलिडेशन ब्रेक करके मार्केट ऊपर आ रहा है वो भी ब्रेक हो रहा है। तो भाई यहाँ पे मुझे ये कैंडल में टीएसएल कटने के बाद समझ में आ गया कि भाई ये राइज जो है वो तो करेक्टिव राइज ही है, ये मार्केट नीचे जाना है। तो अगर नीचे जाना है तो भाई लॉन्ग रख के करना क्या है, तो मेरा स्टॉप लॉस हो गया, टीएसएल जो मैंने कल कैरी किए थे लॉन्ग वो कट गए। उसके बाद मैंने शॉर्ट किया, उसके बाद मैंने शॉर्ट किया। क्यों किया शॉर्ट? क्योंकि यहाँ पे मुझे समझ में आ गया कि ये अभी ये करेक्टिव राइज है तो नीचे जाएगी भाई। हाँ, लेकिन मैंने पूरा नहीं, ये पूरा मैं ये नहीं बोल रहा कि साढ़े तीन सौ तक मैं शॉर्ट होल्ड किया, नहीं, मैंने शॉर्ट कहाँ पे काटा, मैंने फाइव ट्वेंटी के आसपास यहाँ पे मैंने शॉर्ट काट दिया। यहाँ पे मैंने, यहाँ पे ये कैंडल में मैंने एक बार शॉर्ट काट दिया और यहाँ पे ऊपर भी आया था मार्केट, यहाँ पे ऊपर भी आया था, तो मैंने यहाँ पे मेरा शॉर्ट काटा था। मैंने पूरा होल्ड नहीं किया, नीचे तक होल्ड नहीं किया, मैंने शॉर्ट एंट्री ये कैंडल में ले ली। जब मेरा टीएसएल लॉन्ग का टीएसएल ये कैंडल में गया, फिर शॉर्ट एंट्री ये कैंडल में ले ली क्योंकि समझ में आ गया ये नीचे जाने वाला है। और फिर मैंने यहाँ पे कुछ I think यहाँ पे अराउंड फाइव ट्वेंटी के आसपास एग्जैक्ट मुझे पता नहीं कहाँ पे किया, बट I think ये लेवल के आसपास मैंने एक बार शॉर्ट मेरा स्क्वायर कर दिया। उसके बाद भी देखते रहा अभी नीचे जा रहा है, अभी वो तो ठीक है, अभी नहीं मिला पूरा मुंह, लेकिन एटलीस्ट कल लॉन्ग लेके गया था वो कटा, और आज थोड़ा बहुत शॉर्ट भी किया। ओके, तो वो कैसे ट्रेड कैसे करना है भाई, तो भाई यहाँ पे अगर मेरा बुलिश व्यू रिजेक्ट हो रहा है तो पहले तो लॉन्ग से निकल जाओ। और अभी समझ में आ गया कि ये भाई करेक्टिव राइज है एबीसी एक्स एबीसी, तो मैंने एक बार बोला चलो शॉर्ट हो जाते हैं, राइट। तो पूरा पैटर्न क्या है, तो पूरा पैटर्न कॉम्प्लेक्स करेक्शन है। ओके, ये देखो ये पैटर्न चल रहा है अभी, ये देखो A B C X A B C X A B C, means यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ ये जो पूरा डेली पे पैटर्न है ना nifty का, ये जो पूरा पैटर्न है वो कॉम्प्लेक्स करेक्शन है। यानी ये हो गया A B C W, right, जो आप यहाँ देख रहे हो, देखो ए, ये डब्ल्यू हो गया पहला लेग यहाँ पे, फिर एक्स वेव ऊपर आ गई, जैसे यहाँ पे दिखा रहा है एक्स वेव ऊपर आ गई, फिर वापस एबीसी में नीचे आ गया, तो ये वाई वेव हो गई। हाँ, लेकिन अभी ये देखो ये डबल थ्री है, ये डबल थ्री है, ये डबल करेक्शन है, साइडवेज कॉम्बिनेशन जिसको हम बोलते हैं, right, sideways correction, complex correction जिसको बोलते हैं। तो ये डबल थ्री है, उस ये ट्रिपल थ्री है, तो डबल थ्री होगा या ट्रिपल थ्री होगा ये तो पता नहीं है, ये पता नहीं चलता जब तक जब तक ये अगला सेकंड वाला एक्स नहीं आता तब तक पता नहीं होता, राइट, क्या यहाँ पे बॉटम बना है, राइट। हाँ, डब्ल्यू में करेक्शन कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है वो कैसे पता चलता है, तो देखो यहाँ पे मैं कॉन्फिडेंट था कि ये जो यहाँ पे करेक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, जो भी राइज आएगी करेक्टिव राइज आएगी और वापस मार्केट नीचे ही जाएगा, राइट। तो यहाँ पे क्लियर था मुझे कि एक पुल बैक आएगी, लेकिन जो पुल बैक आएगी वो उसको बेचना ही है, भले अभी वो न्यू हाई पे चली गई वो अलग बात है, बट यहाँ पे मेरे को कॉन्फिडेंस था कि एक पुल बैक आएगी और मार्केट नीचे ही आएगा। बट यहाँ पे जब आ गया डबल करेक्शन हो गया डब्ल्यू एक्स वाई, उसके बाद मुझे इतना कॉन्फिडेंस नहीं था कि आ, क्या यहाँ पे फोर्थ वेव कंप्लीट हुआ है और फिफ्थ वेव जाएगी ऊपर या वापस एक एक्स आके नया लेग आएगा नीचे, वो क्लैरिटी नहीं थी। अभी आज हो गया क्लियर, राइट। तो इसलिए यहाँ पे मैं B T S T S T B T कर रहा हूँ, मैं कोई पोजिशनल ट्रेड लेके नहीं जा रहा, राइट। आज तो मैंने पोजीशन कैरी भी नहीं की है कुछ, मेरे हाथ में कुछ भी पोजीशन नहीं है nifty bank nifty की। मैं कोल इंडिया लेके गया हूँ, मैं स्टॉक्स डिस्कस करने वाला हूँ ये वीडियो में।
स्टॉक्स भी डिस्कस करूंगा। सो एंड तक देख लो आप, अगर आपको ये डब्ल्यू एक्स वाई में इंटरेस्ट नहीं आ रहा तो आप आगे स्टॉक्स देखने के लिए सीधा आगे जाके फॉरवर्ड करके वीडियो देख लो, राइट। बट मैं स्टॉक्स भी डिस्कस करने वाला हूं आगे, ओके। तो ये अभी कॉम्प्लेक्स करेक्शन में जा रहा है, नीचे जाएगा यहाँ। अब ये कब करेक्शन कंप्लीट होगा, कैसे करेक्शन कंप्लीट होगा, वो तो कंप्लीट होने के बाद ही पता चलेगा। बट एक अभी यहाँ पे पता चल गया कि एक जेड वेव पेंडिंग है और वो जेड वेव जब भी खत्म होगा और वो जेड ट्रंकेट ही होने वाला है, जेड नीचे नहीं जाएगा, न्यू लो पे नहीं जाएगा, ओके। अभी देखो करेक्शन के टाइप होते हैं दो, एक दो यानी एक तो प्राइस करेक्शन या तो टाइम करेक्शन, राइट, ओके। तो करेक्टिव के पैटर्न क्या रहते हैं, तो एक होता है जिगजैग होता है, ये नॉर्मल जिगजैग देखो ए बी, सॉरी ये फ्लैट है, तो एक होता है नॉर्मल, ये देखो ये जिगजैग होता है एबीसी, एबीसी जिगजैग होता है। तो एबीसी जिगजैग तो नहीं है, एबीसी जिगजैग में प्राइस डैमेज होता है अच्छा खासा, तो यहाँ पे प्राइस डैमेज हुआ है क्या, नहीं हुआ है, राइट। दूसरा होता है फ्लैट, फ्लैट करेक्शन, ये वाला ए बी और सी थ्री थ्री फाइव, तो क्या ये फ्लैट है? तो यहाँ पे फ्लैट होने के चांसेस थे, लेकिन ये क्लियरली इंपल्सिव फॉल नहीं था, तो इसलिए मैंने इसको डब्ल्यू एक्स वाई ले दिया। क्या ये ये फ्लैट हो सकता है क्या? ये ए है, ये बी है, okay, right, like this, this is A, this is B and C wave नीचे आएगी फ्लैट में। क्या ये हो सकता है? पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है। अगर अगर आएगा तो एक्सपांडेड फ्लैट नहीं आएगा, रनिंग फ्लैट ही आएगा। यानी सिंपली स्पीकिंग ये 21,700 का जो लेवल है वो टूटने नहीं वाला, ये जो डबल बॉटम बना है वो टूटने नहीं वाला। मुझे नहीं लगता कि ये एक्सपांडेड फ्लैट करेक्शन है और सी वेव जोर से आएगी, ऐसा मुझे नहीं लग रहा। मुझे ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन ही दिख रहा है। तो ना तो जिगजैग है, ना तो फ्लैट है, ना ट्रायंगल है। हमने ट्रायंगल का भी डिस्कस किया था, ओके। एक तीसरा टाइप होता है ट्रायंगल, तो ना तो ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल है, ना तो ये बैरियर ट्रायंगल है, ना ये एक्सपांडिंग ट्रायंगल है, ना ये रनिंग ट्रायंगल है। तो ये क्या है? तो मेरे हिसाब से ये है sideways complex correction, double three, double three नहीं ट्रिपल थ्री है, ये ट्रिपल थ्री चल रहा है, राइट। डब्ल्यू एक्स वाई में चल रहा है, ये साइडवेज चल रहा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, राइट। तो ये कब तक चलेगा, कहाँ तक चलेगा, वो तो अभी देख, दे, देखेंगे हम, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली मुझे लगता है मई में ये खत्म होने वाला है। मई में ये खत्म होगा और मई के सेकंड हाफ में रैली चालू होगी, फिफ्थ वेव की रैली मई के सेकंड हाफ में चालू हो जाएगी। तो ये जब देखो, इसलिए मैंने अभी तक मैंने देखो जब भी बॉटम बनता है तो मैं डाल देता हूँ बॉटम बन गया फिफ्थ वेव आएगी। जैसे यहाँ पे डाला था बॉटम बन गया फिफ्थ वेव आएगी, जैसे यहाँ पे भी डाला था कि भाई बॉटम बन गया ऊपर थर्ड वेव आएगी, राइट। सॉरी यहाँ पे डाला था कि थर्ड वेव आएगी, जैसे यहाँ पे डाला था कि थर्ड वेव आएगी, वैसे मैंने अभी यहाँ कोई भी लेग पे मैंने डाला नहीं है कि फोर्थ वेव खत्म हो गई और बॉटम बन गया, क्योंकि मुझे इतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था कि बॉटम बनने का। लेकिन जब ये बन जाएगा तब मैं डाल दूंगा कि भाई फोर्थ वेव हो गया और फिफ्थ आने वाली है। तो अभी ये W X Y, triple, three का करेक्शन चल रहा है, कॉम्प्लेक्स करेक्शन, ये वाला पैटर्न चल रहा है, ये वाला देखो यहाँ पे जो ट्रिपल थ्री रखा है वो पैटर्न चल रहा है फिलहाल, राइट। तो अभी देखते हैं कब खत्म होगा, तब पता चलेगा nifty का पैटर्न। तो अभी ट्रेड करने लायक है नहीं, Nifty bank Nifty ट्रेड करने लायक है नहीं, तो ज्यादा इसमें आप दिमाग मत लगाओ कि भाई कैसे ट्रेड करना है, पैसा बचा के रखो, Nifty Bank Nifty मत ट्रेड करो। banknifty में तो क्लियर एक्चुअली इंपल्सिव थोड़ा दिख रहा है मुझे, banknifty करेक्टिव नहीं लग रही। banknifty का क्या काउंट है, तो banknifty का मेरा काउंट कह रहा है कि, अ, यहाँ पे मोस्टली यहाँ पे करेक्शन कंप्लीट हो गया। ये वाला, ये देखो, ये ए बी सी यहाँ पे करेक्शन कंप्लीट होके ये वन है, ये टू है, वापस ये अभी ये इम्पल्स में जा रहा है, ऐसा मेरा मानना है। मैं वो रॉन्ग भी हो सकता है, मैं बोलूंगा नहीं कि ये रॉन्ग है कि नहीं, लेकिन ओवरऑल banknifty के स्टॉक देख के तो लग रहा है कि ये वन टू हो गया और वापस ये इम्पल्स में ही आ रहा है। banknifty में ज़्यादा फॉल मुझे आते हुए दिख नहीं रहा। तो ये लो से क्या बन रहा है पैटर्न, तो ये देखो वन टू थ्री और ये फोर्थ वेव डीप लग रही है और फिफ्थ एक ऊपर आना चाहिए। हाँ, अगर ये ब्रेक होता है ना, ये जो लो ब्रेक होता है ये ब्रेक कर देता है, तो फिर वो ये अजम्पशन, इम्पल्स का अजम्पशन रॉन्ग हो जाएगा, तो फिर हम अल्टरनेट सोचेंगे। मैं कोई भी पोजीशन लेके नहीं गया हूँ Nifty Bank Nifty की, क्योंकि क्लैरिटी नहीं आ रही कहाँ पे जाएगा, तो इसलिए मैं ट्रेड नहीं करूंगा। मंडे देखूंगा क्या हो रहा है, उसके बाद मंडे को ट्रेड करूंगा। भाई दूसरे स्टॉक्स है मेरे पास, वो मैं अभी दूंगा आपको, बाकी के इंडेक्स डिस्कस करेंगे और फिर स्टॉक्स देता हूँ आपको मैं। तो देखो banknifty ने 50% रिट्रेस किया है, मोस्टली ये वेव फोर है। देखो वेव टू शैलो रिट्रेसमेंट था, तो वेव फोर में जिगजैग आ गया, एबीसी आ गया, राइट। तो मोस्टली वेव फाइव एक ऊपर जाएगी। तो देखो सिंपल मैं क्या बोलता हूँ, अगर वेव फाइव का अजम्पशन लेना है तो एटलीस्ट ये हाई ब्रेक करने दो, उसके बाद ही वेव फाइव में मार्केट जाने की पॉसिबिलिटी होती है, होगी, राइट। तब तक कुछ ट्रेड मत करो। मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया Nifty Bank Nifty का, कुछ भी ट्रेड नहीं है मेरा, बोल रहा हूँ मैं, कुछ कैरी <laughs> नहीं किया है मैंने, क्योंकि पता नहीं भाई क्या होने वाला है, कैसा स्ट्रक्चर बनेगा, राइट। Nifty का अभी कॉम्प्लेक्स करेक्शन चालू है, ये तो पता है, राइट, लेकिन वो कॉम्प्लेक्स करेक्शन में अभी लास्ट लेग है, जेड लेग है, राइट। तो जेड लेग में कुछ भी हो सकता है, W X Y A B C D कुछ भी हो सकता है, तो <coughs> उसमें पैसा बचाए रखना है। अभी लास्ट चार मंथ में वैसे भी लग गई है, ट्रेडर्स की, क्योंकि दोनों साइड मार्केट जा रहा है, अप डाउन अप डाउन। आप बाय करोगे फिर नेक्स्ट डे नीचे जाएगा, सेल करोगे नेक्स्ट डे ऊपर <laughs> जाएगा, राइट। पोजिशनल ट्रेडिंग तो है नहीं भाई, ट्रेंड फॉलोइंग यहाँ पे तो है ही नहीं, क्योंकि ये तो up down up down market चल रहा है। तो बच गई है बैंड पूरी ट्रेडर्स की। लास्ट पूरा जनवरी से तो ये बैंड ही बजी है, देखो up down up down market ही चल रहा है भाई जनवरी से, राइट। तो ट्रेडर की तो मीन्स लग गई है लास्ट चार मंथ पे जो Nifty bank Nifty ट्रेड कर रहा है, राइट, क्योंकि कोई ट्रेंड मिल नहीं रहा यहाँ पे। और वो तो होना ही है भाई, ये इतनी बड़ी रैली ट्रेंडिंग दे दी, उसके बाद क्या आपको मिलने वाला है इजी मार्केट मिलने वाला है? नहीं मिलता भाई। ये इतनी इजी रैली दे दी, उसके बाद मार्केट स्ट्रक्चर चेंज होता है। तो अभी मार्केट को आदत क्या होगी अप डाउन अप डाउन की, अभी ये कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद वापस ट्रेंडिंग मूव मिलने वाला है। बट ये लास्ट लेग है, वो लास्ट लेग में पैसा बचा के रखो, राइट। अब तक अगर बचा है तुम्हारा कैपिटल 2024 में ट्रेडर्स का, राइट, क्योंकि लास्ट चार मंथ में मेरा तो ठीक है, मेरा मैं Nifty Bank Nifty में ज़्यादा नहीं करता और मैं B T S T S T B T ही कर रहा हूँ, क्योंकि भाई कोई ट्रेंड है ही नहीं इसमें। मीन जब यहाँ पे मेरे को समझ में आ गया कि भाई मार्केट को कोई ट्रेंडिंग मूव देना नहीं है, तो भाई क्यों पैसा बर्बाद करना है, तो मैं कोई भी पोजिशनल ट्रेड ले ही नहीं रहा हूँ लास्ट चार मंथ से। पहले यहाँ पे लेता था मैं, यहाँ तक ले रहा था, जैन तक लेता था मैं पोजीशन ट्रेड, लेकिन सेकंड हाफ ऑफ जैन से सिक्सटीन जैन के बाद मैं कोई भी पोजिशनल ट्रेड ले लिया नहीं है मैंने। एक दो तीन दिन के बाद ज्यादा ज्यादा से ज्यादा उतना ही होल्ड करता हूँ, उससे ज्यादा मैंने Nifty में कोई ट्रेड होल्ड नहीं किया, क्योंकि पता चल गया था कि भाई ये मार्केट को अप डाउन जाना है, साइडवेज जाना है, तो पैसा बचाए रखना इंपॉर्टेंट ही है ऐसे मार्केट में। क्यों ट्रेड करना है, क्यों ट्रेड खराब करना है, राइट। तो bank nifty तो हो गया, फिन Nifty क्या लग रहा है, तो फिन Nifty में भी वही बोल रहा हूँ मैं जो bank nifty में है, वन टू थ्री फोर्थ और फिफ्थ ऊपर जाएगी। फिन Nifty में भी यही व्यू है, क्योंकि bank nifty और फिन Nifty स्ट्रांग दिखा रहा है, राइट। अभी फिन Nifty भी ब्रेकआउट के ऊपर खड़ा है, न्यू हाई पे है। और देखो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर तो करेक्टिव है, लेकिन देखो करेक्टिव स्ट्रक्चर में आ, हमें कॉन्फिडेंस कब होता है कि मार्केट नीचे ही जाएगा, जब ब्रॉडर मार्केट में पार्टिसिपेशन नहीं रहता, जब ब्रॉडर मार्केट में डाइवर्जेंस रहता है कि ब्रॉडर Nifty तो न्यू हाई पे जाता है लेकिन ब्रॉडर मार्केट में न्यू हाई नहीं आता। लेकिन यहाँ पे तो उल्टा हुआ था, broader market already new high पे है, Nifty ने ही बाद में न्यू हाई बना दिया। तो भाई मीन्स न्यू ब्रॉडर मार्केट में वीकनेस है नहीं, तो हम कैसे बोले कि ये करेक्टिव राइज है।
ना तो बैंक, banknifty में वीकनेस है, ना तो फिन nifty में वीकनेस है। तो भाई कैसे बोल कैसे सकते हैं कि ये करेक्टिव राइज है ना, इसमें क्लियर करेक्टिव का स्ट्रक्चर दिखा रहा था। पहले लगा करेक्टिव है, उसके बाद लगा कि भाई शायद इम्पल्स हो सकती है, लेकिन इस कोई भी ट्रेड हमने पोजिशनल लिया नहीं इसलिए कि क्लियर नहीं था इसलिए, राइट। क्योंकि इसमें कोई कैरेक्टरिस्टिक्स मैच ही नहीं हो रही थी, ना तो इम्पल्स की मैच हो रही थी, ना तो करेक्टिव की मैच हो रही थी, राइट। करेक्टिव की कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या होता है कि मोमेंटम ढीला हो जाता है, लेकिन भाई कहाँ पे ढीला हो गया, ये तो बड़ी कैंडल दे दी, ये भी बड़ी बिग ग्रीन कैंडल दे दी, तो बुलिश मोमेंटम कहाँ ढीला हो गया। आज पहली कैंडल बड़ी रेड दी है, यहाँ पे समझ में आया है कि हाँ भाई नहीं, ये तो करेक्टिव रैली ही है क्लियरली, राइट। सो होता है डबल करेक्टिव जो जब ऊपर जाता है वो कंफ्यूज करता है बड़े बड़े ट्रेडर्स को। ओके, तो फिर ना तो bank nifty वीक है ना तो फिन nifty वीक है। आ, मेरे हिसाब से bank nifty और फिन nifty में यहाँ पे बॉटम हो गया है मार्च में, राइट, और नई इम्पल्स चालू हुई है। IT में, IT sector week है, तो IT में मेरे हिसाब से आ, ये नीचे अभी लास्ट लेग आ रहा है IT का, और बॉटमिंग आउट फॉर्मेशन में IT है। IT का व्यू मेरा सेम है, ये लेग अभी खत्म होगा, बट वेट करो बॉटम फॉर्मेशन के लिए। पीएसयू बैंक पे क्या लग रहा है, तो पीएसयू बैंक में तो मेरा व्यू सेम है, फिफ्थ वेव में ऊपर जा रहा है, तो फिफ्थ का फर्स्ट हुआ। अभी क्या हुआ, फिफ्थ का मोस्टली फिफ्थ का फर्स्ट यहाँ पे हुआ है, तो फिर सेकंड आएगा, फिर थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ऐसा पीएसयू बैंक में हमें स्ट्रक्चर देखने मिलेगा। तो अभी थर्ड वेव में एंटर करने के लिए वेट करो फिफ्थ के थर्ड में, मैं ओके। तो अभी साइडवेज थोड़ा जाएगा, यहाँ पे साइडवेज जाएगा और फिर थर्ड वेव में एंटर करेगा, तो उसके लिए रेडी रहो पीएसयू बैंक में। मिड कैप में भी सिमिलर है स्ट्रक्चर, देखो यहाँ पे फिफ्थ वेव में चल रहा है, थोड़ा साइडवेज करेक्शन जाएगा फिर ऊपर जाएगा। स्मॉल कैप में भी सेम लग रहा है, राइट, थोड़ा साइडवेज करेक्शन जाएगा दो चार दिन फिर ऊपर जाएगा। पीएससी में भी सेम है साइडवेज का। अभी ये देखो पीएससी में ये वन हो गया, ये टू हो गया, अभी थर्ड में जा रहा है, थोड़ा साइडवेज जा सकता है पीएससी में डिपेंडिंग अपॉन सारे इंडाइसेस। रियल एस्टेट में थोड़ा डाइसी लग रहा है पिक्चर। ऑटो में क्या चल रहा है, तो ऑटो में मेरे हिसाब से ऑटो में ब्रेकआउट है, ऑटो में फिफ्थ वेव में है, राइट। ऑटो में भी फिफ्थ वेव में है, देखो यहाँ पे फोर्थ खत्म हो गई और फिफ्थ में जा रहा है। ओवरऑल देखो तो ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट में वेव फाइव ही चल रहा है, राइट। ब्रॉडर मार्केट में वेव फाइव ही चल रहा है, आ, nifty छोड़ के। nifty में फोर्थ है अभी भी, nifty में अभी भी फोर्थ है, बट ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट, लेकिन देखो ब्रॉडर मार्केट आप देख रहे हो कि ब्रॉडर मार्केट न्यू हाई पे है, ब्रॉडर मार्केट तो न्यू हाई पे है, राइट, सारे इंडेक्सेस न्यू हाई पे है, राइट। तो देखते हैं अभी क्या होता है।
अभी स्टॉक्स डिस्कस करते हैं, तो बैंकिंग स्टॉक्स डिस्कस करते हैं, थोड़े थोड़े nifty के हैवी वेट डिस्कस करते हैं। तो टाटा मोटर में क्या, टाटा मोटर हैवी वेट नहीं है, लेकिन मैंने टाटा मोटर्स का चार्ट डाला था इसलिए मैं टाटा मोटर्स डिस्कस कर रहा हूँ। क्या यहाँ पे फोर्थ वेव कंप्लीट हुआ है टाटा मोटर्स का? डाइसी है बोलना थोड़ा, राइट। और मैं स्टॉक्स देने वाला हूँ, बुली स्टॉक्स भी देने वाला हूँ, थोड़ा रुको, थोड़ा सब्र करो, रुको रुको जरा, राइट। ओके, बैंक्स, तो बैंक्स देख लेते हैं पहले, बैंक्स देख लेते हैं। एक्सिस बैंक में मुझे लग, अभी ये तो क्लियर ब्रेकआउट है, देखो यहाँ पे फोर्थ वेव के बाद ये फिफ्थ वेव में क्लियर ब्रेकआउट आ रहा है, या फिर शायद ये थर्ड भी हो सकता है। आइडियली, आइडियली ये एक्सिस में वन टू वन टू भी हो सकता है, राइट। बट एक्सिस में क्या है अभी, तो एक्सिस में स्ट्रक्चर क्या है, ये क्लियरली एक इंपल्स आई, अभी करेक्टिव में जा रहा है, ये करेक्टिव कंप्लीट होने के बाद मार्केट वापस ऊपर जाएगा। एसबीआई में भी सेम है, एक इम्पल्स के बाद थोड़ी करेक्शन में नीचे जा सकती है, बट बाद में ऊपर ही जाने। एचडीएफसी बैंक में भी सिमिलर पैटर्न है, राइट। टाटा मोटर्स में क्या चल रहा है, तो टाटा मोटर्स में क्या वेव फोर करेक्शन कंप्लीट हुआ है यहाँ पे, जो हमने आज मैंने चार्ट डाला था कि वेव फोर करेक्शन मोस्टली हुआ है, ए बी और सी। चांस है कि एक बार वापस नीचे आ सकता है वेव फोर यहाँ पे कंप्लीट होके फिर ऊपर में जाएगा। रिलायंस में क्या लग रहा है, तो let's see, Reliance का भी चार्ट देखते हैं हम। तो रिलायंस में मुझे लग रहा है एबीसी, यहाँ पे ए बी और C mostly C wave complete होने को रिलायंस में आया है, देखते हैं हम। लेकिन ज्यादा डाउनसाइड रिलायंस में मुझे अभी नहीं लग रही है। तो रिलायंस में भी करेक्टिव वेव में जा रहा है, तो करेक्ट आज अकेला रिलायंस था जिसने nifty को तोड़ा है, एच डी एफ सी भी थोड़ा बहुत था बट ओवरऑल रिलायंस के वजह से ही टूटा है, राइट। सो एल एन टी में लग रही है down side, L N T में फोर्थ वेव आ रहा है तो एल एन टी नीचे जाएगा, राइट। अभी फोर्थ वेव में नीचे अभी चालू है, उसकी वेव अभी कंप्लीट नहीं हुई है। कल हमने वही डिस्कस किया था कि एल एन टी में मुझे नहीं कन्विक्शन आ रहा है बुलिश, राइट। तो एल एन टी में फोर्थ वेव में जा रहा है नीचे। ये जिगजैग है ए बी सी, ये देखो अभी ये ए बी सी जिगजैग है, क्या जा रहा है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, अभी ये सी नीचे जाएगा यहाँ पे एल एन टी में, और फोर्थ वेव का करेक्शन कंप्लीट करके उसके बाद फिर मार्केट ऊपर जाएगा। तो एल एन टी nifty को नीचे लेके जाएगा, एल एन टी नीचे लेके जाएगा। आज रिलायंस लेके गया, आज एल एन टी लेके गया, तो ओवरऑल मिक्स रहता है आउटकम, राइट। आईटीसी में आईटीसी ऊपर लेके जाने की कोशिश करेगा क्योंकि आईटीसी में बेस, बेस बना है देखो, राइट। टीसीएस भी ऊपर लेके जाने की कोशिश करेगा क्योंकि बेस बन रहा है टीसीएस में, इन्फोसिस में बेस पैटर्न बन रहा है टीसीएस और इन्फोसिस में, राइट।
तो टीसीएस में देखो आज करेक्शन आया लेकिन इतना नहीं आया। सेम विथ इन्फोसिस, इन्फोसिस भी आज पॉजिटिव क्लोज दिया है, राइट। सो ओके, तो अभी मैं आपको बाकी के थोड़े अच्छे वाले स्टॉक्स डिस्कस करने वाला हूँ। आ, तो R E C P F C का तो ऑलरेडी परफॉर्मेंस हो गया। एनटीपीसी क्या लग रहा है? एनटीपीसी में मेरा इतना कन्विक्शन नहीं है, लेकिन एनएचपीसी में मुझे अच्छा मोमेंटम अपसाइड दिख रहा है आते हुए। तो देखो जैसा जैसा आरईसी में आ गया था, जैसा पीएफसी में आ गया, देखो आरईसी पीएफसी में कैसा अपसाइड देखने को मिला हमें। आज थोड़ा नेट कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है लग रहा है, इसकी वजह से स्लो चल रहा है एकदम, राइट। तो देखो यहाँ पे कैसा पीएफसी में ब्रेकआउट आके मूवमेंट मिल गया, आरईसी में ब्रेकआउट आके मोमेंटम मिल गया, राइट। यहाँ पे देखो आरईसी में ब्रेकआउट आके मोमेंटम मिल गया, पीएफसी में ब्रेकआउट आके मोमेंटम मिल गया। सिमिलर पैटर्न एनएचपीसी में आया है, तो कल एनएचपीसी पे ध्यान रखो, एनएचपीसी में आएगा, राइट। एनएचपीसी में मुझे लग रहा है ध्यान रखो, एनएचपीसी में आपको मिलेगा एनएचपीसी में मोमेंटम अपसाइड का, राइट। तो wait for good upside in NHPC. तो एनएचपीसी में मिलेगा, कोल इंडिया में मूव मिलेगा। कोल इंडिया में सिमिलर पैटर्न है, देखो यहाँ पे बेस ब्रेकआउट, तो, तो nifty आज नीचे फिर भी कोल इंडिया ऊपर था, राइट। तो मेरे पास कोल इंडिया में लेके गया हूँ, लॉन्ग कैरी करके गया हूँ, राइट। ब्रेक ये देखो और वॉल्यूम देखो, यहाँ पे वॉल्यूम देखो, तो ये यहाँ पे ट्रायंगल का ब्रेकआउट आ गया है, फोर्थ वेव हो गया, अभी फिफ्थ में ऊपर जाएगा, कहाँ तक ऊपर जाएगा, तो यहाँ तक देखो 600 तक मुझे दिख रहा है जाते हुए, तो मैं तो लेके गया हूँ, कोल इंडिया की पोजीशन लेके गया हूँ। एनएचपीसी कल करूंगा मैं, एनएचपीसी नहीं किया है बट कल शायद करूंगा मैं एनएचपीसी, कल यानी मंडे को अभी ऑब्वियसली। और बाकी के भी आरबीएल बैंक मैंने शेयर किया था स्टॉक, तो उसका भी डिस्कस करता हूँ। आरबीएल बैंक क्या लग रहा है, तो आरबीएल बैंक का मैंने चार्ट डाला था, तो आरबीएल बैंक में क्या पैटर्न है, तो पहले तो मंथली का डालता हूँ। तो देखो मंथली में आरबीएल बैंक में यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया, देखो ये ब्रेकआउट आके यहाँ पे अभी चल रहा है, ब्रेकआउट लेवल पे ही चल रहा है यहाँ पे मंथली में, राइट। अगर ये सस्टेन होता है तो अच्छा खासा मोमेंटम आएगा। डेली में क्या कर रहा है, तो वो ये मंथली ब्रेकआउट का लाइन है। अभी डेली में भी यहाँ पे ब्रेकआउट आया है। अगर आ, अभी आज मेरा मेरा ट्रेड आज रॉन्ग है आरबीएल में, मेरा मैंने कॉल लिया था लेकिन मैंने एग्जिट मार दी। अभी मैं मंडे वापस ट्राई करूंगा कॉल लेने की। हाँ मैंने क्योंकि ये अभी देखो यहाँ पे ओवरलैप हो गया और कॉल का मोमेंटम चला गया। मैंने थर्टीन रुपीज में लिया था, वो दस रुपए में आ गया। तीन रुपए यानी कितना होता है भाई लॉस। मैंने तीन रुपए में नहीं काटा, मैंने तो एक रुपये लॉस में काटा। बट मैंने एक बार कॉल एग्जिट मार दी आरबीएल बैंक भी, लेकिन मुझे लग रहा है आरबीएल बैंक अच्छा खासा मोमेंटम देगा अप साइड में, राइट, जब ये ब्रेकआउट क्लियर होगा। तो आप पूछोगे कि क्यों भाई, क्यों मैंने एग्जिट किया आरबीएल बैंक लॉस में खड़े रहने देते। तो भाई देखो अपने पास ऐसा नहीं है कि भाई दुनिया भर का माल पड़ा है और मीन्स फंड्स की कोई यही नहीं है, आ रहे फंड्स आ ही रहे आ रहे, नहीं भाई फंड्स तो लिमिटेड होते। तो मेरे को कोल इंडिया ट्रेड करना था और आरबीएल बैंक मैंने ऑलरेडी मैंने ट्रेड लिया था, वो उसमें मोमेंटम फेड हो गया। तो भाई आरबीएल बैंक का ट्रेड मोमेंटम फेल हो गया तो एक बार माइनर लॉस में काट दिया। वो पोजीशन मैंने कोल इंडिया में ली और आरबीएल आरबीएल का लॉस जो हुआ वो तो रिकवर हो गया और कोल में प्रॉफिट आ गया। तो स्विच ऐसे करते हैं, अगर फंड्स आपके पास कम हो, दो स्टॉक हो और आपको चाहिए कि भाई कौन सा स्टॉक लेना है, तो मैंने आरबीएल लिया था ऑलरेडी, कोल से पहले लिया था मैंने, कोल बाद में देखा मैंने, और मुझे कोल में एंट्री लेनी थी, राइट, और आरडीएल आरबीएल का फंस गया ट्रेड मेरा, तो मैंने एग्जिट मार दी और कोल में एंट्री लेके मैं लेके गया हूँ कोल इंडिया में पोजीशन मेरी, राइट। तो आरबीएल लेकिन अच्छा लग रहा है मुझे, कैश में ले सकते हो आप, एफ एन ओ में मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, बट अगर ये लेवल ब्रेक होती है 270 के ऊपर, 267 के ऊपर क्लोज आता है, 270 के ऊपर अगर क्लोज आता है, प्रिसाइसली 270, 270 के ऊपर क्लोज आएगा तो मैं आ, इस, इसको लेके जाऊंगा कॉल की पोजीशन मंडे दो देख के, राइट। और अच्छा खासा मोमेंटम मुझे दिख रहा है थर्ड इसका आते हुए थर्ड वेव में। और ओके, ये एक स्टॉक है रतन पावर, बेस बनाया है इसने अच्छा, और अगर ब्रेकआउट देता है तो मोमेंटम इसमें मिलेगा। आईएफसीआई ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया है, जो ऑलरेडी यहाँ पे कप एंड हैंडल का breakout, we have already discuss this stock, right. देखो ये वाला वो वीकली था, आइडिया में अभी बाकी है, आइडिया आइडिया में ये लेवल 14 के ऊपर तो अभी कुछ नहीं। बजाज हिंद में ऑलरेडी मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट पे लिया है, यहाँ से ही मेरा तो एक्चुअली यहाँ से होल्ड है, मैंने और थोड़ी पोजीशन यहाँ पे ऐड की है ब्रेकआउट पे। अगर ये लेवल जाती है 36.5 तो और ऊपर जाएगा।
जमुना ऑटो देखो, हाँ नेक्स्ट वीक में जमुना ऑटो पे ध्यान रखो, ये तूफान चलने वाला है। नेक्स्ट वीक में जमुना ऑटो तूफान चलने वाला है। जैसे अशोक लेलैंड चला ना, वैसा जमुना ऑटो भागेगा। क्यों भागेगा? तो ये देखो वीकली ब्रेकआउट है, multi month, multi week, 52 week, multi year breakout Jamuna auto. ये देखो ये वाला ब्रेकआउट पहले, उसके बाद वापस जरा यहाँ पे ब्रेकआउट दे रहा है। तो जमुना ऑटो बहुत भागेगा, इसको पकड़ लो, तो नहीं तो ट्रेन छूट जाएगी, ये गाड़ी छूट जाएगी जमुना ऑटो की। इसको पकड़ लो भाई, नेक्स्ट वीक अच्छा मोमेंटम मिलेगा ये लेवल के ऊपर, 141 के ऊपर, राइट। सो, uh, that's it, ये स्टॉक्स है। और अभी देखते हैं नेक्स्ट वीक क्या होता है nifty में। मैं तो Nifty bank Nifty अवॉइड करूंगा, इंट्राडे की ट्रेड करूंगा, क्योंकि, मीन्स इम्पल्स क्लियर है नहीं, करेक्टिव लेग में है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे क्यों करना है भाई ट्रेड। अगर स्टॉक्स में मोमेंटम मिल रहा है मुझे, यहाँ पे कोल में मिल रहा है, एनएचपीसी में है, बाकी भी, भी स्टॉक्स ढूंढूंगा, वीकेंड पे पोस्ट करूंगा मैं स्टॉक्स। और तो लाइक करो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे सारे वीडियोस तो करो ही, और मैं जो पोस्ट करता हूँ ट्विटर पे, यूट्यूब पे स्टॉक्स के, वो भी लाइक करो, शेयर करो कम्युनिटी में, सबको मिलना चाहिए। कोल भी मैंने शेयर किया था, कोल इंडिया भी मैंने शेयर किया था लाइव मार्केट में, राइट। मैं कोई भी स्टॉक अकेले नहीं लेके जाता, मैं सबको बांटता हूँ। मैं लाइव मार्केट में कोल इंडिया भी मैंने शेयर किया था, बहुत सारे और मैंने स्टॉक्स शेयर किए हैं लाइव मार्केट में, करता हूँ मैं, राइट। सबको बांटता हूँ मैं भाई, किसी को मैं, अ, छोड़ता नहीं, ये नहीं करता कि भाई नहीं यार तुझको नहीं दूंगा, सबको फ्री में ही दे रहा हूँ और कोई चार्ज भी नहीं है। सो लाइक मैक्स, शेयर मैक्स, और आपको सीखना है तो आप कर सकते हो, या तो आप यहाँ पे रिकॉर्डेड कोर्स कर लो, या फिर आपको सीखना है लाइव तो मेंटरशिप बैच, लेकिन वो बाद में, मीन्स जो अनाउंस होगा तब मैं बता दूंगा उसका डेट और टाइमिंग, राइट। मई एंड में चालू होगा, ट्वेंटियथ मई के बाद चालू होने वाला है। Okay, so keep loving, keep sharing, keep learning, keep earning with us. This is Harsh Dixit signing off until we meet again.